सब कुछ मिल जाएगा जिंदगी में तो तमन्ना किसकी करोगे, कुछ अधूरी ख्वाहिशें तो जिंदगी जीने का मजा देती हैं। हेलो दोस्तों, मैं Kamal Singh स्वागत करता हूं आपका आपके अपने YouTube channel study with punahur में। दोस्तों कल हमने पढ़ा था एशिया महाद्वीप। कल और परसों दो दिन हमने एशिया महाद्वीप पढ़ा। मैंने आपको कहा था कि इसके अगले दिन मैं आपको एशिया महाद्वीप के पर्वत पठार और एक दिन एशिया महाद्वीप की नदियां पढ़ाऊंगा, लेकिन मैंने सोचा कि पहले सब सभी महाद्वीपों का सामान्य परिचय हो जाए, सभी जो एक दिन दो दिन एक महाद्वीप में लगे, आपको पहले हर महाद्वीप की बेसिक जानकारी, उसके देश, उसमें कितने देश हैं, उसके सभी देशों की जानकारी, बेसिक जानकारी। इसके बाद हम नदियां, पर्वत, पठार, झीलें जो भी उनके अंदर हैं, महाद्वीपों के अंदर की विशेषताएं पढ़ाई जाएंगी। पहले आप हर महाद्वीप की बेसिक जानकारी जान लें। आपने दो दिन में एशिया के बारे में जाना, आज मैं आपको बताऊंगा यूरोप महाद्वीप। देखिए यूरोप महाद्वीप को इंग्लिश में महाद्वीप को कॉन्टिनेंट कहते हैं। महाद्वीप मैंने आपको बताया था कि द्वीप जो चारों ओर जल से घिरा हो वही विशाल भूखंड, द्वीप जैसा एक विशाल भूखंड जिसमें बहुत संख्या, बहुत सारी जनसंख्या निवास करती है, उसे हम महाद्वीप कहते हैं। देखिए महाद्वीप यूरोप को एशिया से कौन अलग करता है, हम क्वेश्चन में चलते हैं क्योंकि क्वेश्चन ही महत्वपूर्ण है। एशिया में भी हमने बहुत सारे महत्वपूर्ण प्रश्न देखे थे, आज हम यूरोप को देख रहे हैं। देखिए यूरोप को एशिया से कौन अलग करता है, यह प्रश्न मैं आपको बता चुका हूं कब, एशिया में। एशिया से यूरोप को कौन अलग करता है या यूरोप को एशिया से कौन अलग करता है, बात तो वही हुई ना। देखिए मैप में इस तरफ एशिया है, ये है यूरोप, यहां से ये ऐसे, ये यूक्रेन, यूक्रेन से यहां से ऐसे ऐसे, यहां से ये पूरा स्पेन से होते हुए यहां पूरा ये यूरोप महाद्वीप है। देखिए ये यहां से मैंने आपको बताया था यूराल पर्वत, कैस्पियन सागर, काला सागर और भूमध्य सागर सीमा बनाते हैं। जो एशिया को यूरोप से अलग करती हैं प्राकृतिक सीमाएं, वही सीमाएं, वही प्राकृतिक सीमाएं यूरोप को भी तो एशिया से अलग करेंगी। तो इसका उत्तर वही हुआ जो एशिया से यूरोप को कौन अलग करता है, कहिए, चाहे यूरोप को एशिया से कौन कौन से। सबसे पहले आपका यूराल पर्वत, यूराल पर्वत आप लोग लिख लीजिए बढ़िया से, यूराल पर्वत, कैस्पियन सागर, कैस्पियन सागर, काला सागर, सागर लिख लीजिए, और भूमध्य सागर। भूमध्य सागर इसका नाम इसलिए पड़ा क्योंकि यह पृथ्वी के बिल्कुल बीचों बीच है, इसलिए इसको भूमध्य सागर कहते हैं।
किस प्रायद्वीप को, किस महाद्वीप को प्रायद्वीपों का प्रायद्वीप कहा जाता है? सबसे पहले आप जान लीजिए प्रायद्वीप किसे कहा जाता है। आपने यह देखा कि द्वीप किसे कहा जाता है। देखिए, वह भूखंड जो चारों ओर जल से, जैसे ये महासागर है और ये चारों ओर भूखंड जल से घिरा हो, उसे हम कहेंगे द्वीप। और प्रायद्वीप किसे कहेंगे? देखिए, प्रायद्वीप की परिभाषा है, आप लोग लिख लीजिए परिभाषा, प्रायद्वीप डाल के परिभाषा उसकी लिख लीजिए कि वह भूखंड जो तीन ओर जल से घिरा हो उसे प्रायद्वीप कहते हैं। जैसे आपने भारत का मैप तो देखा होगा, भारत का मैप ऐसे नीचे ऐसे रहता है, ये भारतीय प्रायद्वीप कहते हैं इसे, जो यहां से गुजरात से लगा के गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल तक, यहां ये इतने से इसे हम नीचे वाले भाग को भारतीय प्रायद्वीप कहते हैं। देखिए, एक दो तीन, पूर्व, पश्चिम और दक्षिण, तीन हिस्सा हिंद महासागर से घिरा हुआ है। यही होती है प्रायद्वीप की परिभाषा। वह भूखंड जो तीन ओर जल से घिरा हुआ हो उसे हम प्रायद्वीप कहते हैं। यूरोप में, यूरोप महाद्वीप में बहुत सारे प्रायद्वीप पाए जाते हैं, अनगिनत प्रायद्वीप पाए जाते हैं, इसीलिए इस महाद्वीप को प्रायद्वीपों का प्रायद्वीप कहा जाता है। आप यूरोप का मैप देखेंगे, ये यूरोप का मैप है, देखिए ये यहां पर, यहां पर हर जगह प्रायद्वीप निकले हुए हैं, क्योंकि कटा फटा बहुत है इसलिए इसको प्रायद्वीपों का प्रायद्वीप कहते हैं। और इससे प्रायद्वीप से प्रश्न भी बहुत सारे आते हैं। कौन कौन से प्रश्न आते हैं जो कि परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण है? आइबेरिया के प्रायद्वीप में कौन कौन से देश स्थित हैं? देखिए दो देश स्थित हैं, आप लोग यहां पर देखिए, ये है पुर्तगाल और स्पेन। ये ऐसे देखिए तीन हिस्सा इसका घिरा हुआ है जल से, इसे कहते हैं हम आइबेरिया का प्रायद्वीप। आइबेरिया के प्रायद्वीप में दो देश आते हैं, पुर्तगाल और स्पेन। ये देखिए, ये है पुर्तगाल, पुर्तगाल की राजधानी लिस्बन और स्पेन की मैड्रिड। पुर्तगाल और स्पेन दोस्तों आइबेरिया के प्रायद्वीप में आते हैं। अब देखिए एक, एक प्रश्न पूछा जाता है आपसे, जूटलैंड के प्रायद्वीप में कौन सा देश स्थित है? दोस्तों जूटलैंड के प्रायद्वीप में एक ही देश स्थित है जिसका नाम है डेनमार्क। डेनमार्क यहां पर है नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड के नीचे। यहां ये देखिए, ये दोस्तों डेनमार्क है, जर, जर्मनी के ठीक उत्तर में, जर्मनी के ठीक उत्तर में देखिए इसका एक हिस्सा डेनमार्क का जर्मनी से लगा हुआ है, बाकी तीन हिस्सा जल से घिरा हुआ है। इसीलिए मैंने आपको बताया कि प्रायद्वीप उसी को कहेंगे जो जो भूखंड तीन ओर जल से घिरा हो। डेनमार्क देश का तीन हिस्सा जल से घिरा हुआ है और ये दक्षिणी हिस्सा जर्मनी के उत्तरी हिस्से से मिला हुआ है। इसीलिए जूटलैंड के प्रायद्वीप में एक देश स्थित है जिसका नाम है डेनमार्क। अब एक प्रायद्वीप से और आता है प्रश्न कि स्कैंडिनेविया के प्रायद्वीप में कौन कौन से देश आते हैं।
दोस्तों स्कैंडिनेविया के प्रायद्वीप में तीन देश आते हैं, Norway, Sweden, Finland. Norway, Sweden, Finland. ये देखिए, ये है नॉर्वे, ये स्वीडन, ये है फिनलैंड। ये देखिए ऐसे ये तीनों जल से घिरे हुए हैं, एक और ये ऊपर से आपस में सब मिले हुए हैं। ये नॉर्वे से स्वीडन, स्वीडन से फिनलैंड, ये सब मिले हैं और इनके तीन तीन हिस्से जल से घिरे हुए हैं। अगर आपसे पूछा जाए कि स्कैंडिनेविया के प्रायद्वीप में कौन से देश आते हैं तो उत्तर होगा तीन देश का नाम है नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड। एक प्रश्न दोस्तों और पूछा जाता है कि स्कैंडिनेवियाई देश कौन कौन से हैं। स्कैंडिनेविया के प्रायद्वीप में कौन से देश हैं, अलग प्रश्न है। स्कैंडिनेविया के प्रायद्वीप में अगर पूछा जाए तो केवल तीन देश हैं, नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड। लेकिन अगर आपसे पूछ लिया जाए कि स्कैंडिनेवियाई देश, स्कैंडिनेवियाई देश कौन कौन से हैं, तो इसमें दोस्तों पांच देश हैं। कौन कौन से? नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड, ये स्कैंडिनेविया के प्रायद्वीप के देश तो शामिल ही हैं स्कैंडिनेवियाई देशों में, और दो देश और शामिल हैं, डेनमार्क और आइसलैंड। डेनमार्क मैंने बताया यहां है और आइसलैंड दोस्तों यहां, ये साढ़े छाछठ अंश में यहां साढ़े छाछठ डिग्री उत्तरी अक्षांश आर्कटिक वृत्त में ये आइसलैंड है। पांच देश दोस्तों स्कैंडिनेवियाई देश कहलाते हैं, नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड और डेनमार्क, आइसलैंड। अब देखिए एक प्रश्न और पूछा जाता है कि यूरोप के किस देश की राजधानी सबसे उत्तर में है। सबसे उत्तर का मतलब होता है दोस्तों जितने भी यूरोप के देश हैं तो सबसे उत्तर में देश, इसका सबसे उत्तरी राजधानी कौन सी है? तो दोस्तों सबसे उत्तरी राजधानी आइसलैंड है। डेन आइसलैंड की राजधानी रेक्जाविक। देखिए कल एक प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण आया था जब मैं एशिया महाद्वीप आपको पढ़ा रहा था कि एशिया महाद्वीप में भूमध्य रेखा के दो देश पड़ते हैं, कौन कौन से? भूमध्य रेखा में यानी जीरो डिग्री अक्षांश में पढ़ रहे थे, कौन कौन से? एक था आपका मालदीव, एक था इंडोनेशिया। और एक प्रश्न इसके बाद आया था कि भूमध्य रेखा के नजदीक एशिया के, मतलब भूमध्य रेखा के नज, सबसे नजदीक एशिया के किस देश की राजधानी है? तो बहुत से लोग इसमें गलती करते हैं कि सबसे नजदीक एशी भूमध्य रेखा के एशिया के देश दो हैं, मालदीव और इंडोनेशिया, इन्हीं दो में से किसी की एक की राजधानी होगी। लेकिन वह प्रश्न गलत था क्योंकि इन दोनों की राजधानी थोड़ा दूर दूर है। और एक था देश सिंगापुर जिसकी राजधानी भूमध्य रेखा के सबसे नजदीक थी। यही प्रश्न यहां पर इस तरह का है, यूरोप के किस देश की राजधानी सबसे उत्तर में है? दोस्तों जो मैंने आपको बताया था कर्क रेखा साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश को कहते हैं। इसी तरह एक रेखा और महत्वपूर्ण है साढ़े छाछठ डिग्री, साढ़े छाछठ डिग्री उत्तरी अक्षांश, साढ़े छाछठ डिग्री उत्तरी अक्षांश को हम कहते हैं आर्कटिक वृत्त। आर्कटिक रेखा कहिए या वृत्त कहिए, आर्कटिक वृत्ताकार सभी अक्षांश रेखा है दोस्तों, वृत्ताकार हैं। ये साढ़े छाछठ डिग्री उत्तरी अक्षांश को हम कहते हैं आर्कटिक वृत्त। और आर्कटिक वृत्त दोस्तों यूरोप के तीन देशों से होकर गुजरता है। देखिए ये है साढ़े छाछठ डिग्री, साढ़े छाछठ डिग्री आप मैप में देख रहे होंगे, ये साढ़े छाछठ डिग्री की लाइन आई हुई है, ये ऐसे, ये साढ़े छाछठ डिग्री की लाइन ऐसे निकल गई है। तो साढ़े छाछठ डिग्री यानी आर्कटिक वृत्त में यूरोप के तीन देश आते हैं, नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड, जो कि स्कैंडिनेविया के प्रायद्वीप में भी वही देश आते हैं। जो देश स्कैंडिनेविया के प्रायद्वीप में है, नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड, यही तीन देश, यही तीन देशों के बीचों बीच से होकर साढ़े छाछठ डिग्री यानी साढ़े छाछठ डिग्री उत्तरी अक्षांश, जिसे हम कहते हैं आर्कटिक वृत्त, ये बिल्कुल बीचों बीच से होकर गुजरता है। तो आप लोग सोचेंगे कि साढ़े छाछठ डिग्री के, के साढ़े छाछठ डिग्री इनके बीचों बीच से होकर गुजरती है तीनों देशों के, नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड के, तो इनमें से तीन में से किसी एक की राजधानी पड़ रही होगी, क्योंकि अगर पूछा जाए कि साढ़े छाछठ डिग्री या आर्कटिक वृत्त के सबसे नजदीक यूरोप की राजधानी या सबसे उत्तरी राजधानी, वही है, उत्तर एक ही है, राजधानी है आइसलैंड की रेक्जाविक। देखिए दोस्तों, आइसलैंड से छाछे साढ़े छाछठ डिग्री गुजरती नहीं है। देखिए साढ़े छाछठ डिग्री जो है इसके, इसके ऐसे ऊपर से निकल जाती है, आइसलैंड के बिल्कुल ऊपर से निकलती है, लेकिन थोड़ा सा आइसलैंड को टच करती है, आइसलैंड को थोड़ा सा उत्तरी हिस्सा आइसलैंड का टच करता है, लेकिन इनके बीचों बीच से होकर गुजरती है। फिर भी देखिए ये नॉर्वे की राजधानी ओस्लो यहाँ है, स्वीडन की स्टॉकहोम यहाँ है, फिनलैंड की हेलसिंकी यहाँ है। ये देखिए रेखा से कितनी नीचे है, और जो आइसलैंड है आपका उसकी राजधानी रेक्जाविक दोस्तों देखिए कितने नजदीक है। रेक्जाविक एक ऐसी राजधानी है जो यूरोप की सबसे उत्तरी राजधानी है और साढ़े छाछठ डिग्री उत्तरी अक्षांश जिसे आर्कटिक वृत्त कहते हैं उसके भी सबसे नजदीक राजधानी है। दोस्तों चलते हैं कुछ और प्रश्न देखते हैं यूरोप महाद्वीप में। दोस्तों कुछ प्रश्न और है, देखिए यूरोप की सबसे पश्चिमी राजधानी। दोस्तों यूरोप जो महाद्वीप है इसकी सबसे पश्चिमी राजधानी है लिस्बन, पुर्तगाल की राजधानी लिस्बन। देखिए मैं आपको मैप में दिखाई दे रहा हूं, ये देखिए यहां पर आप देखेंगे कि ये यहां है, ये पुर्तगाल देश है, पुर्तगाल की है राजधानी लिस्बन। दोस्तों सबसे पश्चिमी राजधानी है लिस्बन पुर्तगाल की।
विश्व का सबसे छोटा देश आपने नाम सुना होगा वेटिकन सिटी। विश्व का सबसे छोटा देश है क्षेत्रफल जनसंख्या में वेटिकन सिटी। <coughs> किस देश की सीमा के अंदर है? दोस्तों वेटिकन सिटी जो देश है वह इटली की सीमा के अंदर है। यह विश्व का सबसे छोटा देश है वेटिकन सिटी। विश्व का सबसे छोटा देश वेटिकन सिटी किस देश की सीमा के अंदर है दोस्तों? इटली। देखिए इटली मैं आपको दिखा रहा हूं, इटली ये है, इटली ये इटली है दोस्तों, और इटली के अंदर ही है वेटिकन सिटी। आप लोग यहां मैप में स्पष्ट आपको नहीं दिख पा रहा होगा, आप घर में या मोबाइल में अपने सर्च कर लीजिए, या अगर आपके घर में मैप हो या एटलस हो तो आप यूरोप महाद्वीप खोल लीजिए, इसमें देखिए इटली के अंदर ही वेटिकन सिटी अवस्थित है। अगले प्रश्न में दोस्तों, यूरोप का भारत, यूरोप का भारत किस देश को कहते हैं? यूरोप का भारत इटली को कहते हैं दोस्तों। प्रश्न परीक्षाओं में अक्सर पूछा जाता है कि यूरोप का भारत किस देश को कहते हैं, तो इटली को। दोस्तों मुझे तो वैसे यूरोप के या विश्व के पूरे देश रटे हुए हैं, मैं आपको एक बार बताना चाहता हूं यूरोप के पूरे देश। देखिए मैं आपको सुनाऊंगा, आप गिनिए। <coughs> पुर्तगाल, Spain, Andorra, France, Germany, Poland, Denmark, Iceland, Norway, Sweden, Finland, Estonia, Latvia, Lithuania, Belgium, Netherland, Luxembourg, England, Wales, Scotland, उत्तरी Ireland, Ireland, Monaco, Italy, Vatican City, San Marino, Malta, Switzerland, Liechtenstein, Austria, Slovakia, Hungary, check गणराज्य, Slovenia, Croatia, Bosnia, Serbia, Montenegro, Kosovo, Albania, Macedonia, Greece, Thrace, Bulgaria, Romania, Moldova, Ukraine, Belarus, रूस। दोस्तों ये यूरोप महाद्वीप के पूरे देश हैं। मैंने आपको एशिया जब पढ़ा रहा था, मैंने आपको एशिया के पूरे देश रटाए थे, मतलब बताए थे। मुझे दुनिया के पूरे देश विथ लोकेशन दोस्तों पता है। आप अगर इसी तरह मेरे साथ जुड़े रहे तो आपको भी याद हो जाएगा। देखिए आपको कई देश आप आज याद हो जाएंगे। देखिए जूटलैंड के प्रायद्वीप में डेनमार्क पता है, स्कैंडिनेवियाई देश Norway, Sweden, Finland, Denmark, Iceland, ये सब देश आप जो है याद करते चलिए। अगर आप याद करेंगे कि इस प्रायद्वीप में कितने, इस प्रायद्वीप में कितने, सभी देश इकट्ठे हो जाएंगे, आप याद कर सकते हैं। देखिए विश्व में सबसे ज्यादा जनघनत्व दोस्तों मोनाको का है। मोनाको यूरोप महाद्वीप में पड़ता है, इटली के पास। Monaco Italy, Vatican City, Monaco Italy के बगल में पड़ता है मोनाको देश। यह विश्व में यहां पर सबसे ज्यादा जनघनत्व पाया जाता है। जनघनत्व है क्या? जनघनत्व दोस्तों हम ऐसे निकालते हैं कि एक वर्ग किलोमीटर में, यानी एक किलोमीटर स्क्वायर में रह रही जनसंख्या, एक वर्ग किलोमीटर में रह रही जनसंख्या। तो यहां पर इटली में, वो सॉरी मोनाको में एक वर्ग किलोमीटर में दुनिया में सबसे ज्यादा जनसंख्या निवास करती है। जैसे भारत का जनघनत्व तीन सौ तैतालीस, तीन सौ तैतालीस वर्ग किलोमीटर, तीन सौ तैतालीस वर्ग किलोमीटर, तीन सौ तेरह से तीन सौ बयासी। कंफ्यूजन है दोस्तों मुझे, तीन सौ तैतालीस है शायद तीन सौ बयासी, हाँ तीन सौ बयासी है, तीन सौ बयासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। यह हमारे भारत का जनघनत्व है। ये विश्व में सबसे ज्यादा जनघनत्व मोनाको का है, इटली के बगल में पड़ता है, यूरोप महाद्वीप का एक देश है मोनाको। यहाँ पर एक वर्ग किलोमीटर के अंतर्गत सबसे ज्यादा जनसंख्या निवास करती है। यानी मैंने जनघनत्व की परिभाषा बताई कि एक वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में रह रही जनसंख्या, जनघनत्व मतलब यही निकाला जाता है कि एक वर्ग किलोमीटर में कितनी जनसंख्या रहती है, औसत है निकाला जाता है। जैसे कहीं ज्यादा कहीं कम, अगर पूरे देश का औसत निकाला जाता है तो पूरे देश का जब औसत निकाला गया तो दुनिया में सबसे ज्यादा मोनाको का जनघनत्व है। देखिए भूमध्य सागर में यूरोप का कौन सा द्वीपीय देश स्थित है? दोस्तों मैंने आपको बताया था कि एशिया से यूरोप को अथवा यूरोप को एशिया से कौन अलग करता है? यूराल पर्वत, कैस्पियन सागर, काला सागर और भूमध्य सागर। तो भूमध्य सागर में एक द्वीपीय देश पाया जाता है माल्टा, इसकी राजधानी है वॉलेट्टा। यह अवस्थित है यहां पर, देखिए भूमध्य सागर है, भूमध्य सागर यहां से यहां, ये, ये भूमध्य सागर है, यहां पर दोस्तों ये माल्टा है, यहां, यहां मैं टिक कर रहा हूं, यहां पर माल्टा है। यह भूमध्य सागर के अंदर अवस्थित है द्वीपीय रूप में। जैसे मैंने आपको बताया कि वह भूखंड जो चारों ओर जल से घिरा, तो यह है भूमध्य सागर और यह बीच में है माल्टा देश। दोस्तों यह यूरोप का एक ऐसा देश है जो भूमध्य सागर में अवस्थित है, इसे द्वीपीय देश कहते हैं। इसीलिए प्रश्न बनता है इससे कि भूमध्य सागर में यूरोप का कौन सा द्वीपीय देश स्थित है दोस्तों, तो है माल्टा। इसी तरह एक प्रश्न और आता है कि भूमध्य सागर में एशिया का एक भी एक देश स्थित है, एशिया का भी एक देश स्थित है देश, उसका नाम है साइप्रस, इसकी राजधानी है निकोसिया। भूमध्य सागर में यूरोप का कौन सा द्वीपीय देश स्थित है दोस्तों, तो माल्टा, उसकी राजधानी है वॉलेटा। और अगर पूछा जाए कि भूमध्य सागर में एशिया का कौन सा द्वीपीय देश स्थित है, तो उस देश का नाम है साइप्रस, उसकी राजधानी है निकोसिया। दोस्तों एक वीडियो मैं यूरोप महाद्वीप में और बनाऊंगा, एक आप ये पढ़िए, आप पहले एशिया के दो वीडियो पढ़ लीजिए पूरे, आपको बेसिक पढ़ाया जा रहा है, बेसिक से हाई लेवल, जीरो से हीरो आपको बनाया जाएगा। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपने मित्रों को शेयर करिए। दोस्तों मिलते हैं कल अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।